हेलो दोस्तों वेलकम टू आर यूटूब चैनल दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे 10 शूरेंस प्लान के बारे में जो कि आप सब जानते हैं इसके अंदर 10 रुपे की इन्वेस्मेंट से आप 4 करोड रुपे की इंखम कर सकते हैं जी हां बहुत सो लोगों को डाउन प्लान समझने में पीडिएफ के थूरू भी कुछ लोगों को प्लान नहीं समझने आ पा रहा है तो ओई आज हम आपको कॉपी पर बताने वाले हैं कि कैसे आप 10 रुपे से 4 करोड की इंकम पर पहुंचेंगे यसा की चार्ट के अंदर बत उनसे कुछ इंकम आपको होगी अब वही मैं आपको समझाने वाला हूँ जैसा की यह साथ लेवल का प्लान है एक दो तीन चार पांच छे साथ लेवल का यह प्लान है अब यह हेल्पिंग प्लान है तो इसके इंदर क्या होता है जब आप अपनी आईडी का रेजिस्ट्रे इन जो आपने चार्ट देखा होगा इन दोनों लोगों से आपको जैसे ही अपनी आईडी चालू करते हैं इन दोनों लोगों से आपको 10 रुपे की इंकम होती है यानि की टोटल कितने रुपे की इंकम होई 20 रुपे की अब होता क्या है जब 20 रुपे की इंकम हो जाएगी उसके बाद 10 रुपे जो है आपके ऊपर चले जाएंगे कटके और बाकी के 10 रुपे की आपकी income बच जाएगी जिसे आप निकाल सकते हैं ये तो रही पहले level की बात है ये तो बहुत simple है पहले level बहुत लोगों को असानी समझ में आता है लेकिन बात आती है दूसरे level से यहाँ पे बहुत से लोगों को doubt आता है दूसरे level में कितने लोग आते हैं ये दो अपने दो दो लगाते हैं तो दूसरे level में total लोग बनते हैं चार लोग कितने बने चार लोग जो company का चार्ट है income चार्ट के according इन चारों लोगों से आपको 10 रुपए आते हैं total बनते हैं 40 रुपए अब यहाँ पे बहुत से लोगों को समझने में doubt आता है कि कुछ लोगों का question क्या होता है सर मेरे second level में तो लोग आ गए हैं बट उन लोगों से मेरे को अभी तक पैसा नहीं आया है मैं बताता हूँ आपको इन चारों लोगों से आखिर पैसा आता कब है जैसे आपने अपने दो लोग लगाए थे आपको 20 रुपए की income हुई थी आपके 10 रुपए जो कटके जाते हैं वो आपके second upline को जाते हैं तरह जब इन चारों लोगों के दो दो नीचे जब लगेंगे तो इनके भी सभी लोगों के 20 रुपए की income इन सबकी होगी तब इनके 10 रुपए कटके second upline को जाएंगे और इन चारों लोगों के second upline कौन है आप तो जब इनके नीचे दो दो लग जाएंगे यानि कि यहां पर आठ लोग आएंगे तब इन चारों लोगों के 20-20 रुपए की इंकम हो चुकी होगी और इनके 10-10 रुपए ऊपर कटके जाएंगे सेकेंड अप्लाइन को जो की आप है तो आपके पास टोटल आएगा 40 रुपए अपकी बार 40 में से 20 रुपए आपके कटके ऊपर चले जाएंगे थर्ड अप्लाइन को और बाकी के 20 रुपए आपकी इंकम बच जाएगी यहां तक क्लियर है अब बारियाती है तीसरे लेवल क जैसा कि चार्ट में क्या बताया है कि इन तीसरे लेवल में जो आठ लोग आते हैं इन आठो लोगों से आपको 20-20 रुपए मिलेंगे अब यहां पे कुछ लोगों का फिर से सवाल आता है कि सर ये 20-20 रुपए क्यों देंगे प्लान तो 10 रुपए का है बर फिर से आपको मतादू कोई भी अपनी जेब से पैसा सिरफ 10 रुपए की इन्वेस्मेंट का ही देगा उसके बाद यह 20 रुपए यह आने वाले टाइम में और ज्यादा रुपए तभी देता है जब उसकी इनकम हो जाती है दारण के तोर पे हमने इस आठो लोगों की बात करूं इन आठ अठो लोगों के जिसके जिसके चार दो लेवल पूरे होते जाएंगे वैसे वैसे उसको भी 40 रुपए की इनकम होती जाएगी फिर उसका भी 20-20 रुपए कट के 3rd अप्लाइन को जाएगा और इन आठो लोगों के 3rd अप्लाइन है आप तो कहने का मतलब जैसे आपके 40 नेंगे 160 रुपए अभी यहां पे काफी लोगों को डाउट के लिए दो बहुत से लोगों को लगता है कि मेरे थर्ड लेवल में तो लोग आ गए है बट मुझे 20 रुपए नहीं आए तो मैं फिर क्लियर कर दू यहां पे थर्ड लेवल में शिरफ आईडी लगने से पैसा न यहां पर जाएगाअर बाकी के 80 रुपए आपकी इंकम बच जाएगी जैसे आप कभी भी निकाल सकते हैं अब बात करते हैं 4 लेवल में कितने लोग आते हैं 4 लेवल में लोग आते हैं 16 लोग जब यह सभी लोगों के नीचे जो दो-दो लगते हैं चोथे लेवल में 16 लोग बनते हैं, प्लान के चार्ट के गॉर्डिंग 16 लोगों से आपको हर बंदे से 80-80 रुपए आएगा, जब इन 16 लोगों का भी आपकी तरह जब ये 3 लेवल जैसे आपके पूरे होए, तीन लेवल की इंकम आपके पास आई तो आपके भी 80 रुपए क करते हैं, तो जैसे जैसे 80 रुपए जिसके जिसके कट जाएंगे वो आपके पास आत जाएंगे, तो आपके पास जिस दिन 16 लोगों से पूरे कट के आएंगे, तो टोटल बनेंगे 1280 रुपए, अब हर बार की तरह आधा पैसा यानि की 1280 में से 640 आपके कट के ऊपर चले अब पांचवे लेवल की बात करते हैं, पांचवे लेवल में टोटल लोग आते हैं, 32 लोग, इन 32 लोगों का भी तो कभी ना कभी आपकी तरह 4 लेवल पूरा होगा, इन 4 लेवल पूरा होने के बाद जैसे आपके 640 रुपे कटके उपर गए थे, कभी ना कभी इन 32 लोगों टोटल पैसा आता है 20,480 रुपए अब 20,480 में से हर बार की तरह आधा पैसा यानि की 10,240 उपर सला जाएगा और बाकी के 10,240 आपके पास बच जाएगा जिसे आप निकाल सकते हैं अब छटे लेवल की बात करें छटे लेवल में लोग आते हैं 64 लोग जिस तरह से आपके 10,240 रुपए कटके उपर गए थे बिल्कुल इसी तरह ये 64 लोगों के भी तो कभी न कभी पांच लेवल पूरे होंगे उनका भी फिर 10,240 रुपए कटके उपर जाएगा तो जिस दिन 64 लोगों के सभी लोगों के जैसे जैसे होते जाएंगे वैसे वैसे आपको 10,240, 10,240 आते रहेंगे जब सभी लोगों से आ जाएंगे तो टोटल बनेगा 6,55,360 रुपए के करीब बनेगा अपकी बार 6,55,000 का आदा पैसा 3,27,780 रुपए अपकी बार उपर कटके चला जाएगा और बाकी का 3,27,780 रुपए आपके पास बच जाएगा इस तरह से ये प्लान काम करता है अब बारी आती है 7th लेवल में 7th लेवल में आप पाएगे कि आपके 128 लोग लगे होए हैं अब इने 128 लोगों से भी तो कभी ना कभी इनका भी तो आपकी तरह 6 लेवल पूरे होंगे 6 level पूरे होने के बाद inka भी 37,000 परटेगा जैसे जैसे जिसका 6 level पूरे होते जाएंगे उनके उनके पैसे आते जाएंगे तो इस हिसाबसे 128,000 लोगें के जब पूरे पैसे आ जाएंगे तो वो बनते हैं करीब 4,19,43,04,40 रुपै और अब की बार आपको कोई भी पैसा कटके ऊपर नहीं जाएगा यह पूरी इंकम आपकी है तो दोस्तो इस तरह से यह पूरा 10 रुपे की इन्वेस्मेंट आपको कैसे 4 करोड तक लेया सकती है करना कुछ नहीं है सिरफ 2 लोगों को जॉइन करना है कंपनी की कंडिशन भी यही कहती है कि कम से कम आपको अपने लिंक से 2 लोगों को जॉइन करना है यह कंपलसरी है अगर आपने 2 लोगों को जॉइन नहीं किया तो आपकी आईडी भी ब्लॉक कर दी जाएगे इसलिए ये दोस्तो helping plan है helping plan आप समझते ही यहाँ पे company में किया क्या है लोगों की help से logo की help करी है तो simple सी plan है 10 रुपे की investment से आप 4 करोड कमा सकते हो अभी भी अगर किसी लोगों को कोई doubt है तो नीचे description नीचे comment box में आप अपना question लिखिए आपके सभी question का जवाब दिया जाएगा I hope आपको अब यह plan समझ में आ गया हो मैं फिर से आपको बता देता हूँ ठोड़ा short कर देता हूँ plan हर level में लोगों को क्या लगता है बस joining आ गई थर्ड लेवल में कुछ लोग कहते हैं कि मेरे थर्ड लेवल में लोग तो लगें बट मुझे तो किसी भी आदमी से 20 रुपे नहीं आया हर बार मैं आपको बता रहा हूँ कि किसी भी आदमी से फोर्ट लेवल हो जब उसका वो वाला माउंट कटेगा तब आपके पास आएगा हर लेवल में define किया हुआ है दूसरे level में define किया है जब उसके 10 रुपे कटेंगे तो ऊपर आएंगे आपके पास तीसरे लेवल वालों से आपके पास 20 रुपे वाला आता है बाकी को ये पेसा आपको ना उनके फर्स्ट लेवल अपग्रेड पेसा आएगा ना उनके 20 रुपे कटेंगे तो आपको आएगा इन 16 लोगों से कब आएगा जब इनका 80 रुपे कट रहा होगा जैसे आपका 80 रुपे कट के ऊपर फॉर्थ अप्लाइन को गया था बिल्कुल इसी तरह य 64 लोगों का कौन सा माउंट आएगा 10,240 वाला 123 वालों का कौन सा आएगा 3,27,000 वाला आइछिंक आपको शायद ये प्लान क्लियर हो गया होगा फिर भी अगर कोई डाउट बचा है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए आपके सभी क्वेशन का जवाब दिया जा कर दो